नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय माता लक्ष्मी। वैसे कि हम सभी को पता है कि धनतेरस और दिवाली बिल्कुल आने वाला ही है, इसलिए हमेशा मैं माता लक्ष्मी से प्रार्थना करता हूँ कि हे माता, जो भी दर्शक मेरे वीडियो को लाइक कर देता था उसे पूरा पूरा देखते आप उनके जीवन में खूब पैसों की बरसात कराना, उनके जीवन में कभी कोई दुख मत आने देना। वैसे हर साल की तरह इस बार भी धनतेरस और दिवाली बड़े ही धूमधाम से मनाया जाएगा। वैसे 2023 में भी ये धनतेरस का त्यौहार कब पड़ा है और मनाने का क्या शुभ मुहूर्त है, क्या चीजें खरीदना चाहिए, क्या चीजें नहीं खरीदना चाहिए, आज के इस वीडियो में पूरा का पूरा मैं संपूर्ण ज्ञान दूंगा। लेकिन मैं आपसे बात बताना चाहता हूं कि धनतेरस के दिन बस यह एक चीज खरीद लेना, यकीन मानिए आपके घर में माता लक्ष्मी को आना ही पड़ेगा। कुछ मत खरीदना, बस ये दो रुपये का चीज आप खरीद लेना। आप कहेंगे कि बहुत सारे वीडियो में ऐसी बातें होती है, लेकिन ये आज मैं जो उपाय बताऊंगा ना, बस आपके लिए ही प्रॉपर है। वैसे धनतेरस मनाया कब जाता है? हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस मनाया जाता है। और इस बार भी ठीक वैसा ही त्रयोदशी तिथि जो हमारा 2023 में 10 नवंबर को पड़ रहा है। तो 10 नवंबर को क्या पूरा का पूरा जो दिन धनतेरस है, ठीक है, लेकिन पूजा करने का, सामान खरीदने का शुभ मुहूर्त है, क्योंकि सब लोग अपनी अपनी कैपेसिटी के अनुसार सामान खरीदते हैं। कुछ लोगों के सामर्थ्य ज़्यादा रहता है तो ज़्यादा सामर्थ्य ज़्यादा सामान खरीदते हैं, कुछ लोगों की सामर्थ्य कम रहती है तो कम सामान खरीदते हैं। लेकिन इस सामान खरीदने का भी शुभ मुहूर्त है। और इस बार जो है शुभ मुहूर्त बना है सामान खरीदने का 10 नवंबर के दिन बारह बजकर के पैंतीस मिनट से लेकर के शुरू हो रहा है, वो अगले दिन एक बजकर के संतावन मिनट तक रहेगा। ठीक है, मतलब आप 10 नवंबर को बारह बजकर के पैंतीस मिनट मतलब साढ़े बारह बजे के बाद आप सामान खरीद सकते हैं और अगले दिन ग्यारह नवंबर को मतलब दोपहर तक आप आराम से सामान खरीद सकते हैं। और इसी बीच जो आपको पूजा करने का भी शुभ मुहूर्त है, मतलब दो पैंतीस से लेकर के छः चालीस तक, और अगले दिन जो है हमारा एक बजकर के छप्पन मिनट तक ये पूजा करने का भी शुभ मुहूर्त है। धनतेरस के दिन जो भी चीज़ खरीदते हैं उन चीज़ों को खरीदने से ऐसा माना जाता है कि उस चीज़ में, उस संबंधी विषय में आपको तेरह गुना वृद्धि होती है, क्योंकि चतुर्थ ये हमारा जो त्रयोदशी तिथि मतलब ये हमारा तेरहवीं को जो पड़ता है, इसलिए तेरह गुना जो क्या होता है कि वृद्धि होती है। और ये धनतेरस दिवाली का जो त्यौहार है पूरा का पूरा पांच दिनों तक के त्यौहार होता है। और इस दिन हमें सच्चे मन से श्रद्धा भाव से दिल लगा करके भगवान धन्वंतरी की, माता लक्ष्मी की तथा कुबेर भगवान की, तीनों लोगों को सच्चे मन से दिल लगा करके पूजा करनी चाहिए। यदि किसी का भी अगर थोड़ा सा भी मन बहल गया, अगर आप पर प्रसन्न हो गया, दया दृष्टि दिख गई, तब तो आपका जीवन ही पार हो गया। तो बस यदि आप भी चाहते हैं कि आपके घर में सुख समृद्धि हमेशा बना रहे, आपके घर के लोगों का हमेशा सेहत जो अच्छा रहे, आपके घर परिवार में हमेशा प्रेम बना रहे, तो कुछ ऐसी चीज़ें खरीद करके जरूर लाना, क्योंकि इस दिन धनतेरस के दिन जो भी चीज़ें खरीदी जाती है वो शुभ होनी चाहिए। क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हम लोग जाने अनजाने में खरीद लेते हैं जिसकी वजह से पूरा का पूरा साल जो क्या होता है हमें दुख दर्द ही झेलना पड़ता है। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती है कि जो बस मात्र खरीद ले तो आपके पूरा जो साल जो अच्छा ही रहता है, ठीक है। तो जो भी सामान खरीदते तो उस सामान की खरीदारी करते समय इन चीज़ों का ज्ञान होना बहुत ही ज़रूरी होता है कि कौन सा सामान खरीदना चाहिए, कौन सा सामान नहीं खरीदना चाहिए, कौन सा शुभ है, कौन सा अशुभ है, ठीक है। तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में तेरह प्रकार की खास वस्तुओं के बारे में बताऊंगा और जिनमें से आप कोई भी एक सामान खरीद सकते हैं। और तेरह वस्तुओं में से एक ऐसी खास वस्तु है जिसको आपको खरीदना ही पड़ेगा। यदि आपको मिल जाता है तो समझिए बड़ी ही अच्छी बात है। वो चीज़ें क्या है आप वीडियो में आगे रहेंगे तो जान जाएंगे। तो मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि धनतेरस का दिन आप भी मनाएंगे और दिवाली आप भी मनाते होंगे। तो धनतेरस के दिन जब आप खरीदे जाइएगा तो मैं तेरह वस्तुओं का नाम बताऊंगा और तेरह वस्तुओं में से जो आपको आसान लगे उन चीज़ों को खरीद लाइएगा, ठीक है। अपने सामर्थ्य के अनुसार, अपने कैपेसिटी के अनुसार, जितना आपकी क्षमता हो उस हिसाब से खरीद लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक एक करके बात करते हैं कि आखिर कौन सी वस्तुओं को खरीदना चाहिए। पहला नंबर की बात है जो सभी करते हैं वह है झाड़ू। जी हाँ, झाड़ू खरीदना बहुत ही शुभ होता है, क्योंकि झाड़ू ऐसा माना जाता है कि माता लक्ष्मी का प्रतीक है। और धनतेरस के दिन झाड़ू एक नहीं खरीदना, हमेशा जोड़ा में झाड़ू खरीदना चाहिए, ठीक है। झाड़ू झोड़ जोड़ा जोड़ा में यदि हम लोग झाड़ू खरीद करके ला करके घर पर सबसे पहले उसका भली बात पूजन करके और उस अगर झाड़ू से अपने घर का सफाया करते हैं तो ऐसा माना जाता है कि नकारात्मक शक्तियों का क्या होता है, सफाया हो जाता है और आपके घर में सुख समृद्धि आती है। लेकिन इस दिन एक और काम यदि कर देते हैं कि अगर एक झाड़ू अगर किसी याचक को, किसी जरूरतमंद को यदि आप दान कर देते हैं तो माता लक्ष्मी अति प्रसन्न होती है, ठीक है। माता लक्ष्मी की विशेष दया दृष्टि क्या होती है आपके ऊपर पड़ती है। दूसरा नंबर का जो उपाय है साबुत धनिया। आप कोशिश करें कि इस दिन जो साबुत फ्रेश धनिया खरीदा, थोड़ा सा महंगा पड़ेगा, ठीक है, अरे दो रुपया का नहीं खरीदे पाँच रुपया खरीद लीजिएगा, इसमें तो पाँच रुपया दस रुपया तो आम बात है। तो आप साबुत धनिया आप दो रुपये का खरीद सकते हैं और ये लगभग सभी लोग कर सकते हैं। साबुत धनिया अपने घर में जरूर लाएं और अपने घर में ला करके क्या करना है कि उसको अपने घर के जो गमला हो वहाँ पर आपको डाल देना। आप जो आपकी कैपेसिटी हो तो एक किलो भी खरीद सकते हैं, पाव भर भी खरीद सकते हैं, आधा किलो खरीद सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा धनिया लाते हैं तो इस दिन क्या करें, अपने खेतों में अगर इसको बो देते हैं तो बहुत ही अच्छा होता है। जैसे जैसे वह धनिया बढ़ता है वैसे वैसे आपका ग्रोथ होना शुरू हो जाता है। लेकिन इसके साथ साथ एक और आप काम कर सकते हैं कि जो अब धनिया लाते हैं तो थोड़ा सा उसमें से धनिया निकाल करके उसमें इत्र लगा देते हैं, ठीक है, इत्र मार कर, क्योंकि इत्र जो है माता लक्ष्मी को अति प्रिय होता है। और उस धनिया को हम लोग क्या करते हैं कि घर में जो यदि हम बिखेर देते हैं तो बड़ी ही अच्छी बात होती है, माता लक्ष्मी को अट्रैक्ट करने का काम करता है। यदि ऐसा काम नहीं कर पाते क्योंकि आपके घर परिवार का लोग हो सके कुछ बुरा माने, तो आप एक कटोरा में उस धनिया को इत्र लगा हुआ धनिया घर के उत्तर दिशा में यदि रख देते हैं तो माता लक्ष्मी को क्या करता है, यह आकर्षित करता है। ठीक है, आप इन उपायों को कर सकते हैं, ये बहुत ही चमत्कारी उपाय है। ठीक है, अब रह गई बात, आप ऐसा काम कर देते तो अगले दिन आखिर धनिया को करना क्या है, तो धनिया को आप जो अगले दिन मतलब जब भी दिवाली पाँच दिन तक कम से कम इसको रखना है। दिवाली जब समाप्त हो जाती है तो दिवाली के बाद इसको क्या करना है, विसर्जन कर देना। यदि आप विसर्जित कर देते तो भी अच्छी बात है, नहीं तो इस धनिया को ले जा करके आप अपने घर के किसी गमले में या किसी खेत में यदि बो देते तो भी अच्छी बात है। तो सबसे अच्छा रहेगा आप इसको बो देते हैं तो शुभ रहेगा। ठीक है, धनिया अच्छी क्वालिटी का होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि सड़ा गला धनिया पुराना धनिया हो, ऐसा नहीं, दे करके अच्छे से धनिया लाना है। ओके, तीसरा नंबर का जो बात है, आपको धनतेरस के दिन नमक भी लाना चाहिए, क्योंकि नमक जो किचन का शान होता है और नमक जरूरी होता है। तो आप नमक यदि ढेले वाला नमक मिल जाता है, साबुत खड़ा नमक मिल जाता है तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अब तो साबुत वाला नमक मिलता नहीं, पैकेट वाला ही नमक मिलेगा। तो आपको पैकेट वाला ही नमक लाइए और उस नमक को ला करके आपको पूरा जब तक कि दिवाली समाप्त नहीं हो जाता तब तक उसी नमक का सेवन करना, जिस दिन जो नमक आपने धनतेरस के दिन खरीदा। यदि आप इन लगातार पाँच दिनों में जब आप सुबह सुबह घर में अपने पानी का पोछा लगाते हैं तो उस पानी में कोशिश करें कि नमक भी डाल दें तो बड़ी ही अच्छी बात होती है। घर के नकारात्मक शक्तियों का सफाया हो जाता है, घर के जो हानिकारक जो कीड़े और बैक्टीरिया फैले रहते हैं उसका भी क्या होता है, इसके साथ में सफाया हो जाता है। इस काम को जरूर करें। ठीक है, चौथा नंबर का जो उपाय है, यह जो सबको सामान खरीदना है, यह गोमती चक्र है। ठीक है, गोमती चक्र, गोमती चक्र में ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु का वास होता है, और गोमती चक्र जब आप खरीद करके लाते हैं तो भगवान विष्णु का वास होता है। इसके सही तरीके से विधिवत पूजा करके आप अपने घर में जो स्थापित कर सकते हैं। विधिवत पूजा करने के बाद भगवान विष्णु का मंत्रों का कम से कम एक माला दो माला जो जाप करके इसको अपने घर के तिजोरी में भी आप स्थापित कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा, इसको रखने से क्या होता है, अगर पूजा घर में ही रख देते हैं इस गोमती चक्र को लाल कपड़े में गट्ठर बांध करके, तो ये घर के वास्तु दोष को क्या करता है, दूर करता है। और इसको रखना तो ऐसा नहीं कि दो दिन चार दिन के बाद इसको हटा देना है, क्योंकि खराब होने वाला है नहीं। और साल में आप जो है अगले दिवाली जब आएगा तो इसको आप बदल सकते हैं। इसका जो है पुराने वाले गोमती चक्र का विसर्जन करके नए आप गोमती चक्र को क्या फिर से प्रतिस्थापित कर सकते हैं। ओके, तो गोमती चक्र आपको बड़े ही आसानी से आपको जहाँ पर पूजा का सामान मिलता है उस जगह पर मिल सकता है। साथ ही साथ आप जो है पांचवा नंबर का जो चीज़ है वह कौड़ी है। ठीक है, कौड़ी को भी आपको अपने घर पर जरूर लाना चाहिए। कौड़ी या तो सफ़ेद हो या तो पीली कौड़ी हो, मतलब या तो पूरा का पूरा सफ़ेद ही या तो पीली कौड़ी हो, ऐसा नहीं कि दोनों कलर का मिला हुआ, वैसा नहीं कौड़ी आपको लाना है, या तो सफ़ेद ही हो या तो पीली कलर का हो। ठीक है, इसको लाने के बाद आपको अपने घर में स्थापित करना है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जो कौड़ी होता है कि जब माता लक्ष्मी का उत्पत्ति हुई थी, उसी समय कौड़ी का भी उत्पत्ति हुई थी। तो कौड़ी जो माता लक्ष्मी की बहन हुई, अगर कौड़ी के माध्यम से माता लक्ष्मी को आवाहन करते हैं तो माता लक्ष्मी जो खींची खींची चली जाती है। कौड़ी ये क्या करती है, माता लक्ष्मी को अट्रैक्ट करने का काम करता है, आकर्षित करने का काम करता है। तो कौड़ी जो है आप पाँच खरीद सकते हैं, सात खरीद सकते हैं, ग्यारह खरीद सकते हैं या तेरह इक्कीस, जितना आप, आप चाहें तो आप उतना खरीद सकते हैं। इक्कीस खरीदते हैं तो अपनी अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप जितना खरीदे उतना ही बेहतर होता है। और इसको ला करके आपको शाम के समय दीपावली के दिन लाना तो आपको धनतेरस के दिन, लेकिन इसको दीपावली के दिन लाल कपड़े में रख करके अपने घर के पूजा मंदिर में इसको क्या करना, स्थापित करना है। या आप जो है इसे अपने घर के जो तिजोरी होता है, जहाँ पर गल्ला भंडार होता है, वहाँ पर जो है खरीद सकते हैं। मैं जो कुछ भी उपाय बता रहा हूँ इनमें से जो भी आपको अपनी सामर्थ्य के अनुसार अच्छा लगे और जो बड़ी आसानी से आपको मिल जाते हैं, उन चीज़ों को आप कोई भी खरीद सकते हैं। रह गई बात, ये सब चीज़ें खरीदना शुभ होता है, लेकिन अब जो मैं बताने जा रहा हूँ इसको तो जरूर ही खरीद करके लाना है, क्योंकि यह जो है माता लक्ष्मी को आपको घर पर आने पर मजबूर कर देता है। ये छठवां नंबर का जो वस्तु है यह है श्रीयंत्र है। जी हाँ, श्रीयंत्र जो माता लक्ष्मी को आकर्षित करता है, मजबूर कर देता है लाने पर। इस पर जो जब भी आप श्रीयंत्र खरीदें तो इस पर ध्यान से देखें कि इस पर जो निशान होना चाहिए अच्छे से निशान अंकित है कि नहीं, धुंधला नहीं होना चाहिए, ठीक है। और जहां पर आप पूजा करते हो उस जगह पर आप इसको रख दें। इस काम को करने से आपके घर में कभी भी धन का अभाव नहीं होना चाहता। इसके पीछे कथा भी है कि जब एक बार जो माता लक्ष्मी जो रूठ करके धरती लोक से स्वर्गलोक में चले गए थे, तो जब स्वर्गलोक में चली गई थी तो जो ब्राह्मण थे निर्धन होने लगे, उन लोगों के जो झोपड़ी थी उजड़ गए, सब कुछ कंगाली कंगाली पड़ गए। तो गुरु वशिष्ठ जी भगवान विष्णु की तपस्या करने लगे ताकि किसी तरीके से माता लक्ष्मी को तो लाना ही पड़ेगा। तो भगवान विष्णु जी प्रकट हुए और उन्होंने कहा कि भाई माता लक्ष्मी को लाने का तो कोई दूसरा साधन नहीं है। तो वे लोग माता लक्ष्मी के पास गए, भगवान बृहस्पति भगवान विष्णु को लेकर के माता लक्ष्मी के पास गए। तो माता लक्ष्मी ने कहा कि मैं तो बिल्कुल रूठ गई, अब मैं धरती लोक पर कभी नहीं जाऊंगा। फिर से भगवान बृहस्पति देव ने उनको उस गुरु वशिष्ठ को कहा कि आप श्रीयंत्र का साधना करिए, श्रीयंत्र का साधना यदि आप करते हैं तो हंड्रेड परसेंट उनको जाना ही पड़ेगा। बस बृहस्पति देव के अनुसार बताए गए श्रीयंत्र पर गुरु वशिष्ठ ने साधना किया लंबे दिनों तक। उसके बाद से माता लक्ष्मी को आना ही पड़ा धरती पर। तो श्रीयंत्र में इतनी ताकत है, अगर आपके घर से अगर माता लक्ष्मी रूठ गई हैं तो भी उनको आना ही पड़ेगा, चाहे कितनी भी जबरदस्त रूठ गई। इतना जबरदस्त तरीका होता है श्रीयंत्र से माता लक्ष्मी को अपने घर में बुलाने का, ठीक है। सातवां नंबर की जो वस्तु वह है सात मुखी रुद्राक्ष। या तो आप सात मुखी रुद्राक्ष खरीद लें, या आपको सात मुखी रुद्राक्ष का यदि माला मिल जाता है तो बड़ी अच्छी बात होती है। आप इस दिन रुद्राक्ष को खरीदे और विधिवत विधि विधान से उसको पूजा करके, देखो वो आप जो धनतेरस के दिन भी पूजा कर सकते हैं या इसको खरीद करके लाए और दिवाली के दिन इसकी विधिवत पूजा करके आप अपने घर के में क्या कर सकते हैं, स्थापित कर सकते हैं, ठीक है।
इसके साथ साथ में आप जो है मंत्रों का जाप भी कर सकते हैं। कोई भी मंत्र आपको भगवान शिव का ही मंत्र याद हो, माता लक्ष्मी का, माता दुर्गा का कोई भी मंत्र हो, यदि आप इसका जाप करके इसको स्थापित कर देते हैं तो इस काम को करने से आपके घर में अनेक प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है तथा आपके घर परिवार में कभी अकाल मृत्यु नहीं होती है। उसे रुद्राक्ष का अपने घर में स्थापित करने से भगवान शिव की कृपा हमेशा ही लगी रहती है। हाँ, इस दिन जो है दीपक जलाने का भी कुछ नियम होता है कि अपने घर में जो है दीपक भी जलाना चाहिए। अगर इस दिन दीपक जलाते हैं तो बड़ी ही अच्छी बात है। जैसे जो दिवाली का त्यौहार होता है धनतेरस के दिन से ही त्यौहार हो जाती है। यदि हम दिवाली के दिन को अच्छे से सेलिब्रेट करने के लिए अगर धनतेरस के दिन से ही यदि दीपक जलाते हैं तो कभी हमके पूरे साल में कभी कर्ज की समस्या नहीं होगी, कर्ज लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। यदि आप भी चाहते हैं कि आपको कभी कर्ज न लेना पड़े, पूरा वर्ष आपके घर में धन धान हमेशा भरा रहे, तो आपको धनतेरस के दिन तेरह दीपक घर के अंदर जलाना चाहिए और तेरह दीपक घर के बाहर यदि जलाते हैं तो पूरा साल आपको कभी भी धन का कर्ज नहीं लेना पड़ेगा, धन संबंधी समस्याएं नहीं होंगी। ठीक है, आठवां नंबर की जो वस्तु है, आप जो इस दिन जो है मिट्टी के दीपक की खरीदारी कर सकते हैं। आपके पास सामर्थ्य नहीं है, आपकी कैपेसिटी नहीं है, तो आप बर्तन खरीदते हैं। कोई बर्तन खरीदने का जो विधि विधान है, कुछ लोग आभूषण खरीदते हैं, सोने चांदी के बर्तन खरीदते हैं, पीतल के खरीदते हैं, ठीक है खरीदते हैं, लेकिन सबकी सामर्थ्य अलग अलग। लेकिन मिट्टी का दीपक बहुत ही शुभ होता है। सभी घर में चाहिए कि कम से कम मिट्टी का दीपक खरीदें। यदि आप मिट्टी का दीपक खरीदने के साथ साथ किसी भी याचक को, किसी जरूरतमंद व्यक्ति को, किसी गरीब को यदि मिट्टी का दीपक, तेल और बाती मतलब पूरा यदि दान कर देते हैं तो माता लक्ष्मी की विशेष दया दृष्टि आपके जीवन पर पड़ती है। तो दान करना बहुत ही शुभ है। ये पहला नंबर का मैंने बताया कि यदि आप झाड़ू दान करते हैं और दूसरा यदि मिट्टी का दीपक, तेल और बाती दान करते हैं तो बहुत ही शुभ होता है। ठीक है, नौवां नंबर की जो वस्तु है, आपको जब खरीदारी करने जाते हैं तो देवी देवताओं के कुछ लोग मूर्तियां भी खरीद कर लाते हैं। तो देवी देवता की जब आप मूर्ति खरीदते हैं, अगर इस दिन मिट्टी की मूर्ति खरीदते हैं तो मिट्टी का मूर्ति बहुत ही शुभ होता है। आप मेटल की भी यदि आपके कैपेसिटी हो तो खरीद सकते हैं, आप पीतल की मूर्ति खरीद सकते हैं, लेकिन लोहे की मूर्ति नहीं खरीदना है। ठीक है, आप कोई मेटल का मूर्ति खरीदे, लोहे का नहीं होना चाहिए, पीतल का खरीद सकते हैं। ओके, प्लास्टिक का नहीं खरीदना चाहिए, पीओपी वाला हो, जैसे पीओपी से जो बना प्लास्टर आप पेरिस से यदि बना होता है तो उस प्रकार के मूर्ति को भी नहीं लेना चाहिए। या तो सीधे आप मिट्टी का ही मूर्ति खरीदे तो बेहतर होता है। पत्थर का मिल जाता है तो पत्थर का भी आप ले सकते हैं। तो मूर्ति जो खरीदना है तो माता लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश की मूर्ति खरीदना है, लेकिन दोनों मूर्ति को खरीदते समय कुछ सावधानियां भी रखनी होती है। ठीक है, आप मिट्टी का ही लेते हैं तो आपको कुछ नियम जानना चाहिए। देखिए, दोनों मूर्ति आप खरीदते हैं तो दोनों मूर्ति पहला नंबर की बात है अलग अलग होनी चाहिए। ठीक है, और दोनों की दोनों मूर्ति क्या होती है, बैठी हुई अवस्था में होनी चाहिए, क्योंकि खड़ी हुई अवस्था में जो रहती है तो बहुत ही फुर्तीला होती है, बहुत ही चंचल होती है और कभी भी आपके घर से क्या हो जा सकती है। तो खड़ी हुई लक्ष्मी या भगवान श्री गणेश की मूर्ति आपको नहीं लेना, बैठी हुई अवस्था में ही लाना है। वह मूर्ति जब भी आप खरीदे मिट्टी का ही हो तो वह खंडित नहीं होनी चाहिए, कहीं से टूटी फूटी नहीं होना चाहिए।
ठीक है। भगवान श्री गणेश की मूर्ति भी खरीदते हैं तो उसमें भी कुछ सावधानी होनी चाहिए। भगवान श्री गणेश की जो सूंड होता है हमेशा बाएं तरफ होना चाहिए, ठीक है। और जो मूसक की सवारी होनी चाहिए, हाथ में लड्डू होना चाहिए। और जो माता लक्ष्मी की जब मूर्ति खरीदे तो माता लक्ष्मी का जो मूर्ति कमल पर विराजमान हो, कमल पर विराजमान हो, उल्लू पर विराजमान हो, हाथी पर विराजमान होते तो बड़ी ही अच्छी ये सब निशानियां होती। अगर ऐसी आप मूर्तियां खरीदते हैं, खंडित नहीं होनी चाहिए। इन सब नियमों को यदि पालन करते हुए यदि आप ऐसी मूर्तियां खरीदते हैं तो पूरा का पूरा साल जो है आपके घर में माता लक्ष्मी तथा भगवान श्री गणेश, जिसे विघ्नहर्ता कहा जाता है, आपके घर में कभी कोई दुख परेशानी नहीं आने देंगे, ठीक है। अगला दसवां नंबर का जो वस्तु है वह है कुबेर यंत्र, ठीक है। आप एक आपको मार्केट में भी या टीवी पर बहुत सारे एडवर्टाइजर दिखाते होंगे कि धन लक्ष्मी कुबेर यंत्र, ठीक है। आप कुबेर यंत्र खरीद सकते हैं। यदि आपका सामर्थ्य है, आपका क्षमता है तो आप कुबेर यंत्र जरूर ही करना चाहिए, क्योंकि कुबेर जो धन के देवता है, धन को संभालने वाले जो कोषक हैं, अगर इनकी दया दृष्टि आपके जीवन पर पड़ गई तो बस आपका जीवन तो पार हो जाता है। इस वजह से आपको कुबेर यंत्र यदि आप खरीद करके लाते हैं और कुबेर यंत्र खरीद करके घर के उत्तर दिशा में यदि आप स्थापित कर देते हैं तो आपके घर का वास्तु दोष खत्म हो जाता है, व्यापार में वृद्धि होने लगती है, व्यापार में लाभ ही लाभ होने लगता है, आपका घर का बरकत होना शुरू हो जाता है। या आप इसके साथ साथ मेहनत करते हैं और मेहनत के अनुसार आपको फल ही नहीं मिलता है, काफ़ी कोशिशें करते हैं लेकिन उसका परिणाम नहीं मिलता है, तो आपको मेहनत के बराबर फल भी मिलने लगेगा और आपका तिजोरी कभी खाली नहीं होगी, आपके परिवार में सुख शांति समृद्धि सब कुछ भरेगा। हाँ, आप जो कुबेर यंत्र यदि खरीद करके लगातार पाँच दिनों तक अर्थात धनतेरस के दिन से दीपावली के दिन तक अगर कुबेर भगवान का जो मंत्र होता है उस मंत्र को कम से कम रोज अगर आप एक एक माला यदि जप करते हैं तो यकीन मानिए भगवान श्री कुबेर को आपके घर में धन धान तो देना ही पड़ेगा, उनको धन की बरसात करानी ही पड़ेगी। और जब धन भगवान श्री कुबेर जी आएंगे तो उनके साथ में तो माता लक्ष्मी तो आती ही आती है, क्योंकि जहां पर धन रहेगा वहीं पर जो माता लक्ष्मी का वास होता है, ठीक है। अगला नंबर का जो वस्तु है कि आपकी अगर कैपेसिटी हो, सामर्थ्य हो तो इस दिन जो आभूषण खरीद सकते हैं, लेकिन हाँ नकली आभूषण नहीं खरीदना है, आर्टिफिशियल ज्वेलरी बिल्कुल ही नहीं आपको परचेज करना है। खरीदिए, छोटा ही खरीद लीजिए तो आप आभूषण खरीद सकते हैं। यदि आपके पास सामर्थ्य है, कैपेसिटी है, क्षमता है तो आप जो है आभूषण खरीद सकते हैं, सोने का खरीद सकते हैं, चांदी का खरीद सकते हैं। तो आप यदि कोई आभूषण भी नहीं खरीद सकते तो आप एक चांदी का सिक्का खरीद सकते हैं, ठीक है। चांदी का यदि आप सिक्का खरीद सकते हैं तो भी ये बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही शुभ होता है। लेकिन अगर आपको भगवान इतनी भी सामर्थ्य नहीं दिया है तो आप कुछ ना खरीदे तो मिट्टी का बर्तन ही खरीद लें, पूजा संबंधी कोई सामान खरीद लें, जैसे पूजा संबंधी कोई बर्तन हो गया, कोई दिया हो गया, कोई बाती हो गया, लवंग हो गया, पान का पत्ता हो गया, कपूर हो गया, ये सब चीज़ें खरीद लेते हैं तो भी क्या होता है, अत्यंत शुभ होता है, ठीक है। भगवान ने जैसा जिसको सामर्थ्य दिया वैसा जो है आप सच्चे दिल से आप भगवान की पूजा करिए, भगवान के चरणों में अपने आप को समर्पित करिए। इस बार नहीं दिए, अगले बार आपके पास हंड्रेड परसेंट सामर्थ्यवान हो जाएंगे और इतना सामर्थ्यवान हो जाएंगे कि आप दूसरों को भी दान देने में सक्षम होंगे, ठीक है।
अब अगला नंबर का बात है कि जब आप जो है बर्तन खरीदते जाते हैं या कोई भी वस्तु खरीदने जाते हैं तो एक गलती अधिकतर लोग कर देते हैं, खरीदने के चक्कर में लोहे के बर्तन खरीद लेते हैं। लेकिन लोहे के बर्तन आपको नहीं खरीदना। खरीदारी तो करें तो हमेशा ध्यान में इन चीज़ों को रख कर स्टील का खरीद लें, पीतल का खरीद लें, लेकिन आपको लोहे का नहीं खरीदना। आपको ज्वेलरी लेते हैं, सोने का, चांदी का गिलास उलास ले लेते हैं तो ठीक है, ठीक है, जैसा जिसकी कैपेसिटी। तो लोहे का बर्तन आपको नहीं खरीदना, क्योंकि लोहे का बर्तन यदि आप खरीदते हैं तो शनि दोष लगता है, और शनि दोष जब आपके जीवन पर लगेगा तो सारा सब कुछ बर्बाद होना शुरू हो जाएगा। आपके कुंडली में शनि दोष आ जाएगा, राहु केतु का उग्र प्रभाव हो जाएगा, बस आपके जीवन लीला समाप्त हो जाएगी और आप कहेंगे कि मैं इतने सारे उपाय कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन मेहनत का बराबर फल नहीं मिलता। बस आपने यूं ही छोटी सी गलती कर दी, ठीक है। अगला नंबर का जो वस्तु है, आप जो है पूजा का सामान खरीदते हैं तो ठीक है, इसके साथ साथ में आप धनतेरस के दिन कोई आपको धार्मिक वस्तुएं खरीद लेते हैं, ठीक है, धार्मिक बुक है, ठीक है, धार्मिक वस्तुओं में आपको कुछ किताब खरीद लेते हैं, जैसे कोई आरती की किताब खरीद लेते हैं, कोई पुराण की किताबें खरीद लेते हैं, रोरी खरीद लेते हैं, चंदन, अक्षर, कपूर, लवंग, इलायची, ये सब यदि आप खरीदते हैं तो पूजा का सामान खरीदें, नहीं तो आपको धार्मिक किताब यदि मिल जाता है तो आप जो है नहीं कुछ समझे तो पाँच रुपया दस रुपये की जो आरती की किताब आती है, माता लक्ष्मी की आरती वाली, माता लक्ष्मी की कथा की जो किताब आती है, रामायण की किताब आती है, बहुत सारे जो है हमारे एपिक्स महाकाव्य है, उन सब किताबों को भी आप खरीद सकते हैं। यकीनन आपका यदि आप ऐसा काम करते हैं तो इस काम को करने से बहुत ही शुभ होता है और आपके घर में माता लक्ष्मी का हमेशा वास होता है, ठीक है। तो मैं आपसे बताना चाहता हूं कि जिसकी जैसी कैपेसिटी रहती है उस हिसाब से खरीदता है, लेकिन आपको अपने घर में झाड़ू, धनिया और एक चीज जरूर आपको स्थापित करना चाहिए, श्रीयंत्र। माता लक्ष्मी को अस्थायी रूप से अपने घर में निवास करने के लिए अगर रूठ भी गई हो तो श्रीयंत्र को स्थापित करने से आपके घर में माता लक्ष्मी को आना ही पड़ता है। तो ये रहे आज के इस वीडियो में मैंने खास तरीके से उन तेरह वस्तुओं के बारे में बताए हैं जो आपको जो अच्छा लगे उन चीज़ों को खरीद सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि आप लाखपति हो, करोड़पति हो, लेकिन हाँ इस उपाय को करते हैं, इन उपायों को करते हैं तो जरूर ही माता लक्ष्मी तथा भगवान धन्वंतरी की कृपा बरसेगी और आपके जीवन में भी जो दुख दरिद्रता थे, जो दोष लगे थे, सारे के सारे खत्म हो जाएंगे, नकारात्मक शक्ति को सफाया हो जाएगा और आपको दिन दूनी रात चौगुनी भी आपको वृद्धि होने से कोई नहीं रोक सकता। दो हज़ार तेईस में जो धनतेरस आप मना रहे हैं, दो हज़ार चौबीस में धनतेरस में इतना आपको देंगे कि आप दूसरों को दान देने में सामर्थ्यवान हो जाएंगे। इतना जबरदस्त इन चीज़ों का शुभ प्रतीक होता है। बस माता लक्ष्मी के विशेष कृपा बनाए रखने के लिए आप इन उपायों को करिए तथा मैं हमेशा आप लोगों के लिए माता लक्ष्मी से दुआ करता हूं, प्रार्थना करता हूं कि मेरे दर्शकों के जीवन में हमेशा आप धन धान की बरसात कराते रहिएगा, मेरे दर्शकों के जीवन में खुशियां ही खुशियां लाते रहेगा, पूरे परिवार के उनमें कभी किसी प्रकार की कोई कमी मत करिएगा। साथ में मैं आप लोगों से एक बात और कहना चाहता हूं कि इन वस्तुओं में से आप कोई भी चीज़ खरीदिएगा तो माता लक्ष्मी का नाम लेकर के, उनका ध्यान करके आप एक बार जरूर काम करिएगा, सच्चे दिल से पूजा करिएगा, यकीनन आपके घर में उनको आना ही पड़ेगा। जय जय।